Hey what's up guys, Anuj here welcome to the dsaone course. और आज वीडियो में क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं which is detect a cycle in a directed graph. ये वाला काफी हद तक पिछले क्वेश्चन के जैसा ही है which was detect cycle in an undirected graph, लेकिन उसके अंदर जो फंडा यूज हो रहा था which was using DFS, उसी फंडे को सेम टू सेम लगाने का ट्राई करोगे यहाँ पर तो काम नहीं करेगा। कैसे काम नहीं करेगा वो हम समझेंगे, लेकिन पहले समझते हैं क्वेश्चन। तो ये आप लोगों का graph है। अगर आप लोगों के यहाँ पर graph में डायरेक्शन नहीं दे रखी होती तो आप कहते हैं कि यहाँ पर एक साइकिल प्रेजेंट है, बट because यहाँ पर आप लोगों को डायरेक्शन दे रखी है इसलिए आप कह सकते हो यहाँ पर साइकिल प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि आप लोग जिस भी नोड से स्टार्ट करोगे उस नोड पर दोबारा से विजिट नहीं कर सकते। अगर आप लोग वन से स्टार्ट करते हो तो वन के पास आप दोबारा नहीं आ सकते। सिमिलरली यहाँ पर देखोगे तो साइकिल प्रेजेंट है, दिस इज अ साइकिल। आप लोग जीरो से स्टार्ट करोगे तो जीरो के पास आप दोबारा से वापस आ रहे हो, तो यहाँ पर साइकिल प्रेजेंट है। सिमिलरली यहाँ पर कोई साइकिल प्रेजेंट नहीं है। लेकिन अगर आप लोग सेम फंडा लगाने का ट्राई करोगे पिछली वीडियो जैसा, तो पिछली वीडियो देखनी बहुत जरूरी है, हाईली रिकमेंडेड है, हाईली Pre-requisite है कि इस वीडियो से पहले आप लोग पिछली वीडियो देखो which was in this DSA-One course, जिसका नाम था detect cycle in an undirected graph. वो जरूर देखना, उसके बाद ही ये हो पाएगा, ठीक है। उसी को मैं यूज करने वाला हूँ, उसी फंडे को यूज करने वाला हूँ, उसी फंडे में हम थोड़ा सा ट्वीक करने वाले हैं, तभी समझ में आएगा। तो go watch that video first, अगर आप लोगों ने नहीं देखी, उसके बाद इस वाली वीडियो पे आओ। अब जरा समझते हैं कैसे काम करने वाला है। तो अगर आप लोग नॉर्मल डीएफएस लगाओगे तो यहाँ पर ही आप लोगों का वो केस गलत होने वाला है। कैसे गलत होने वाला है मैं आपको समझाता हूँ। जैसे आप लोगों ने स्टार्ट किया इस नोड के साथ, ठीक है, जीरो पे गए आप, इसको आपने ट्रू मार्क कर दिया, इसका पेरेंट हो गया माइनस वन। आप जीरो से गए वन पे, वन का पेरेंट, या इसको आपने ट्रू मार्क कर दिया, इसका पेरेंट हो गया आपका वन का पेरेंट हो गया जीरो, ठीक है। आप बोलोगे यहाँ पे काम खत्म हो गया, वन से आप लोग कहीं और नहीं आ सकते, तो आप लोग अपना फॉर लूप चलाओगे वही वाला जो पूरा का पूरा एक बड़ा फॉर लूप चलता है जो कि डीएफएस कॉल कर रहा होता है बार बार, तो वो आएगा टू पे, और टू के लिए कॉल होगा, टू का हमारा हो जाएगा ट्रू और इसका पेरेंट हो जाएगा माइनस वन। टू से आप जाओगे वन पे, अब देखोगे वन तो ऑलरेडी विजिटेड है और ये जो पेरेंट है वो इसके बराबर नहीं है जहाँ से आप आ रहे हैं, तो आप बोलोगे ठीक है साइकिल प्रेजेंट हो गई, लेकिन आप लोगों को दिख रहा है यहाँ कोई साइकिल प्रेजेंट नहीं है। तो ये वाला ही केस है जिसकी वजह से काफ़ी सारे क्वेश्चंस में, काफ़ी सारे केसेस में ये वाला तरीका फेल करने वाला है। और आप लोगों को दिख भी रहा है बहुत ईजीली कि हाँ ये फेल करना भी चाहिए क्योंकि यहाँ पर डायरेक्शन दे रखी है, ठीक है। आप लोग वन से कहीं और जा ही नहीं सकते। अगर ये अनडायरेक्टेड graph का केस होता तो आप लोग वन से टू पे चले आते और ये वाला कभी होता ही नहीं सिनेरियो। लेकिन क्योंकि आप लोगों को यहाँ पे वन पर रुकना पड़ गया और टू से आप लोगों का एक नया डीएफएस स्टार्ट हो गया, तो नया डीएफएस चलने की वजह से पुराने वाले डीएफएस वाला जो भी आप लोगों का विजिटेड एरे है वो ठीक से काम नहीं करेगा। तो एक अलग ही केस अगर चालू हो जाता है तो उसको हमें अलग तरीके से हैंडल करना पड़ेगा। वो एक अलग केस चल रहा है, वो एक अलग डीएफएस कॉल हो रही है, तो उस डीएफएस कॉल का अलग रिकर्सिव स्टैक भी बनेगा। क्या कहना चाहता हूँ जरा समझते हैं, इसके हेल्प से समझते हैं। सपोज करो हमने जीरो से स्टार्ट किया तो हमारा डीएफएस जीरो होगा कॉल। डीएफएस जीरो से हम जाएंगे डीएफएस वन पे और यहीं पे हम रुक जाएंगे क्योंकि डीएफएस वन से हम कहीं और नहीं आ सकते, तो यहाँ पर हम रुक जाएंगे। अब हम दोबारा से पुराने वाले फॉर लूप में जाएंगे जो हमारा बड़ा फॉर लूप है। ये समझने के लिए मैं कह रहा हूँ दोबारा से कि आप लोग पिछली वाली वीडियो जरूर देख लेना, तभी समझ में आएगा। तो वो फॉर लूप क्या करेगा, वो अगले वाले को ढूंढेगा, अगली वाली वर्टेक्स को जो कि अभी तक विजिट नहीं हुए, विच वाज टू। तो उसके लिए दोबारा से एक डीएफएस कॉल हो जाएगा, डीएफएस टू। डीएफएस टू से सपोज करो हम जाते हैं थ्री पे क्योंकि अगला नेबर थ्री है, वन ऑलरेडी विजिटेड है लेकिन वन को हम नहीं काउंट करेंगे, ठीक है। हम जाएंगे डीएफएस थ्री पे, और डी एफ एस थ्री से हम जाएंगे डी एफ एस फोर पे और हम देखेंगे हाँ फोर से टू के लिए एक साइकिल प्रेजेंट है, तो ये एक अलग केस बन गया। तो आप लोग देख रहे हो यहाँ पर दो केस बन रहे हैं, एक ये केस बन रहा है, एक ये केस बन रहा है, दो अलग अलग सिनेरियो बन रहे हैं, ठीक है, दो अलग अलग डीएफएस के कॉल स्टैक बन रहे हैं। तो एक कॉल स्टैक ये है, एक कॉल स्टैक ये है। तो इसीलिए यहाँ पर हमें देखना है बेसिकली अगर कोई भी नेबर आप लोगों का विजिटेड है और वो इस वाले कॉल स्टैक में प्रेजेंट है जिसके अंदर अभी आप लोग करंटली ट्रेवर्स कर रहे हो, तभी आप लोग मानोगे साइकिल प्रेजेंट है, अदरवाइज आप लोग नहीं मानोगे साइकिल प्रेजेंट है, ठीक है। ये इसलिए करना पड़ रहा है बिकॉज यहाँ पर आप लोगों की डायरेक्शन दे रखी है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि फोर से अगला नेबर है टू, और टू क्या इस वाले रिकर्जन स्टैक के अंदर प्रेजेंट है, तो हम देखेंगे हाँ टू इस वाले रिकर्जन स्टैक के अंदर प्रेजेंट है। तो क्योंकि टू इस वाले रिकर्जन स्टैक में प्रेजेंट है और टू दोबारा से हमें मिल रहा है, तो तभी हम कह सकते हैं कि हाँ यहाँ पर साइकिल प्रेजेंट होगी। आप लोगों को दिख रहा होगा टू से हम वन पे भी जा सकते हैं, लेकिन वन इस वाले रिकर्जन स्टैक में प्रेजेंट नहीं है, वन चला गया, ठीक है, वन यहाँ प्रेजेंट हुआ होगा कभी ना कभी, क्योंकि वन यहाँ प्रेजेंट नहीं है इसीलिए हमने इस वाली एज को इग्नोर कर दिया और हम कह रहे हैं कि यहाँ कोई साइकिल प्रेजेंट नहीं है, लेकिन ये वाली साइकिल प्रेजेंट है इसीलिए यहाँ पे ऐसे काम कर रहा है। तो यहाँ पर एक नया चीज़ हमें मेंटेन करके रखनी पड़ेगी which is recursion stack. Recursion stack मतलब किस रिकर्जन वाले के अंदर अभी हम फिलहाल चल रहे हैं और कौन कौन सी वैल्यूज इस रिकर्जन स्टैक के अंदर अभी हम देखते आ रहे हैं। तो उसके लिए हम एक और एरे बनाते चलेंगे विच इज़ रिकर्जन स्टैक, ठीक है। ये भी एक बुलियन एरे होगा और आपका विजिटेड एरे तो चलेगा ही साथ में, लेकिन आप लोग का एक रिकर्जन स्टैक वाला एरे भी चलने वाला है। जरा देखते हैं कि इसकी हेल्प से आप लोग कैसे करने वाले हो। तो पहले जरा कोड समझते हैं, उस कोड को ड्राई रन करते टाइम हम पूरा का पूरा समझेंगे। तो पहले कोड देख लेते हैं कैसे रिकर्जन स्टैक का यूज करके होने वाला कोड। कोड बिल्कुल सिमिलर रहने वाला है पिछली वीडियो के जैसा ही। तो सबसे पहले हम बनाएंगे यहाँ पर एक विजिटेड बुलियन एरे और साथ में बनाएंगे हम रिकर्जन स्टैक वाला बुलियन एरे। ये बेसिकली ध्यान में रखें कि इस करंट रिकर्जन स्टैक के अंदर कौन कौन सी वैल्यूज अभी तक विजिट हो चुकी हैं, ठीक है। तो ये वो बुलियन एरे है। उसके बाद हम नॉर्मल अपना फॉर लूप चलाने वाले हैं, क्योंकि डिस्कनेक्टेड कंपोनेंट भी हो सकते हैं, तो उनका ख्याल रखने के लिए हमें फॉर लूप चलाना पड़ रहा है। और उसके बाद अगर कोई भी नोड विजिट नहीं हुई है तो उसके लिए हम डीएफएस कॉल करा देंगे, और अगर उस डीएफएस को कॉल कराने से हमें मिल रहा है ट्रू तो हम रिटर्न कर देंगे ट्रू, अदरवाइज हम रिटर्न कर देंगे सारी सारी कॉल कराने के बाद भी अगर हमें ट्रू रिटर्न नहीं हुआ तो हम फाइनली रिटर्न कर देंगे फॉल्स, ठीक है। तो ये फंक्शन हमें दिख रहा होगा डीएफएस वाला ये फंक्शन, ये बेसिकली रिटर्न करने वाला है ट्रू या false based on whether the cycle is present और नॉट, ठीक है। तो ये वाला फंक्शन हम बनाते हैं यहाँ पे। तो ये रहा वो फंक्शन, इसके अंदर हम पास कर रहे हैं कि कौन सी वाली नोड से हम स्टार्ट कर रहे हैं DFS, then we are passing the graph itself, उसके बाद हमने विजिटेड एरे पास किया है एंड देन हमने रिकर्जन स्टैक वाला एरे भी पास किया है इसके अंदर, ठीक है। तो कैसे इनके अंदर वैल्यूज फिल होने वाले जरा देखते हैं। सबसे पहले हमने विजिटेड मार्क कर दिया ट्रू, उसके बाद हम बोल देंगे कि रिकर्जन स्टैक के अंदर भी आ चुका है, ठीक है। तो अब ये रिकर्जन स्टैक के अंदर भी आ चुका है। उसके बाद हम इस नोड के, इस करंट नोड के सारे सारे नेबर्स पर जाएंगे और हम चेक करेंगे क्या ये नेबर करंटली विजिटेड नहीं हुआ है। अगर ये नेबर अभी तक विजिट नहीं हुआ है तो इसके लिए हम डीएफएस कॉल करा देंगे, और अगर ये इसका नेबर डीएफएस कॉल कराने के बाद कहता है कि हाँ इस नेबर के पास कहीं साइकिल प्रेजेंट थी तो हम रिटर्न कर देंगे ट्रू। अगर ये डीएफएस हमें ट्रू ला के देता है तो हम रिटर्न कर देंगे ट्रू। लेकिन अगर ये नेबर ऑलरेडी विजिट हो चुका है तो हम चेक करेंगे क्या ये रिकर्जन स्टैक के अंदर ये वाला नेबर प्रेजेंट है। अगर ये नेबर रिकर्सिव स्टैक के अंदर भी प्रेजेंट है तो हम कहेंगे कि हाँ यहाँ पे साइकिल प्रेजेंट है, और तब हम रिटर्न करेंगे ट्रू।
अदरवाइज हम यहाँ पर लूप से बाहर निकलेंगे अपने, और आप लोगों को क्योंकि रिकर्जन कंप्लीट हो चुका है तो हम बोलेंगे ठीक है इस वी को भी बाहर निकाल देते हैं रिकर्जन स्टैक के अंदर से, क्योंकि अब ये वापस जाने वाला है अपनी कॉल के अंदर, तो ये वापस फॉल्स हो जाएगा। हम रिटर्न कर देंगे फॉल्स कि हमें कोई साइकिल नहीं मिली, और इस तरीके से ये पूरा का पूरा फंक्शन काम करने वाला है, ठीक है। तो बेसिकली हम रिकर्जन स्टैक का यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पर हम इसको ट्रू मार्क कर रहे हैं जब हम कॉल में घुस रहे हैं, और जब हम कॉल से बाहर निकल रहे हैं तो हम इसको फॉल्स मार्क मार्क कर दे रहे हैं, सो that अगली इटरेशन में ये वापस अपनी नॉर्मल स्टेज में आ जाए। अब जरा देखते हैं ये कैसे काम करने वाला है फॉर दिस केस। तो हम कॉल करेंगे सबसे पहले जीरो के साथ, this is not visited yet, तो इसके लिए हम कॉल करेंगे डीएफएस, तो डीएफएस जीरो कॉल होगा पहले, और इसके लिए हम विजिटेड मार्क कर देंगे ट्रू, और इसके लिए हम रिकर्जन स्टैक के अंदर भी ट्रू मार्क कर देंगे। जीरो से अगला नेबर कौन सा जो विजिटेड नहीं है, विच इज दिस वन, ठीक है, तो इसके लिए हम कॉल करा देंगे DFS one, DFS one call होगा और इसको हम मार्क कर देंगे ट्रू, और इसको हम रिकर्जन स्टैक के अंदर भी डाल देंगे ट्रू। उसके बाद वन का अगला नेबर ऐसा कौन सा है जो कि विजिटेड नहीं है, तो वन का कोई भी ऐसा नेबर नहीं है, ठीक है। हम ये नहीं बोलेंगे वन का नेबर जीरो है, because this is not a undirected edge, this is a directed edge, तो वन का कोई भी नेबर नहीं है, ठीक है, वन से कोई भी आउट डिग्री नहीं है, तो वन का कोई भी नेबर नहीं है, तो हम वन वाले से बाहर निकलेंगे। तो जब हम यहाँ से बाहर निकल रहे होंगे, जब हम इस लूप से इस वन वाले डीएफएस से बाहर निकल रहे होंगे, हम बोलेंगे ठीक है पूरा फॉर लूप में चल लिया लेकिन कोई भी नहीं मिला, तो हम फाइनली इसको रिकर्सिव स्टैक को भी फॉल्स मार्क कर देंगे, ठीक है। तो वन को हम मार्क कर देंगे वापस दोबारा से फॉल्स। यहाँ पे वापस सब में वैसे भी शुरुआत में फॉल्स होता है बाय डिफॉल्ट जावा के अंदर, तो हमने यहाँ पे फॉल्स मार्क कर दिया, लेकिन ये वाला ट्रू ही रहेगा, विजिट हो चुका है ये यहाँ पर, लेकिन फॉल्स हो जाएगा। तो यहाँ से हम गए जीरो पे, और जीरो का अगला नेबर देखेंगे जो कि अभी तक विजिट नहीं हुआ है, तो वो भी कुछ नहीं मिलेगा हमें, तो फॉर लूप से हम बाहर निकलेंगे जीरो के लिए भी, और जीरो वाले को भी फॉल्स मार्क कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमारा फॉल्स मार्क हो जाएगा दोबारा से। तो इस तरीके से जीरो के लिए कॉल हो गया, तो यहाँ पर हमारा कॉल खत्म हो जाएगा। अब ऊपर वाला जो फॉर लूप है, ये वाला जो फॉर लूप है, ये चलेगा अपना, और ये देखिए कि if not visited I then call करो, तो जीरो के लिए तो हो गया, वन के लिए चलेगा, वन लेकिन ऑलरेडी विजिट हो चुका है तो वन के लिए नहीं चलेगा, टू पे जाएगा, टू विजिट नहीं हुआ तो टू के लिए डीएफएस कॉल कर देगा, ठीक है। तो डीएफएस वाला फंक्शन अब दोबारा से कॉल होगा, हम इसके को मार्क कर देंगे ट्रू, डीएफएस टू हम कॉल कराएंगे, हमने इसको टू मार्क कर दिया और इसके लिए भी इसको हमने ट्रू मार्क कर दिया, ठीक है। अब टू से हम जाएंगे, अब टू के नेबर पे, तो टू का नेबर हमें अगला मिलेगा वन, सपोज करो वन मिला, तो टू का नेबर वन मिला, लेकिन वन जो है वन का रिकर्सिव स्टैक फॉल्स है, इसीलिए हम ये नहीं बोलेंगे कि यहाँ पर कोई एज प्रेजेंट है, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हो फॉल्स है, वही हमने यूज़ किया यहाँ पर, ठीक है। हम गए यहाँ पर, नॉट विजिटेड नेबर नहीं, विजिटेड है ऑलरेडी, तो हम चेक करें क्या रिकर्सिव स्टैक के अंदर ट्रू है। रिकर्सिव स्टैक के अंदर क्योंकि फॉल्स है इसलिए हमने यहाँ से रिटर्न नहीं किया ट्रू, अदरवाइज हम यहाँ पर रिटर्न कर देते हैं, ठीक है। तो हमने इस वाले लूप के अंदर वन का हो गया, टू का अगला नेबर कौन सा, थ्री है, थ्री विजिटेड नहीं है तो थ्री के लिए हम कॉल करा देंगे, तो डी एफ एस टू से कॉल होगा D F S three, D F S three के लिए हम यहाँ पर ट्रू मार्क कर देंगे और इधर भी ट्रू मार्क कर देंगे। थ्री का नेबर कौन सा, थ्री का नेबर है सिर्फ फोर, फोर अभी तक विजिट नहीं हुआ है तो फोर के लिए हम कॉल करा देंगे, तो D F S four call होगा यहाँ पे, और इसके लिए हम मार्क कर देंगे यहाँ पर ट्रू और यहाँ भी हम मार्क कर देंगे ट्रू। और फोर का अगला नेबर कौन सा है, तो फोर का अगला नेबर है टू, और हम चेक करेंगे क्या टू विजिटेड है, तो हाँ टू ऑलरेडी विजिटेड है, ठीक है। तो टू विजिटेड है तो हम इस एल्स if वाली कंडीशन में आएंगे और हम चेक करेंगे क्या ये रिकर्सिव स्टैक के अंदर ट्रू है, तो हम देखेंगे हाँ रिकर्सिव स्टैक के अंदर भी ये ट्रू है और हमें दिख भी रहा है यहाँ पर एक साइकिल मिल रही है, तो ये हमें साइकिल यहाँ पर डिटेक्ट हो चुकी है। तो यहाँ पर जैसे इसे मिलेगा ट्रू, ये रिटर्न करेगा ट्रू, तो ये रिटर्न करेगा ट्रू, ठीक है, ये करेगा रिटर्न ट्रू, और ये अपने कॉलिंग फंक्शन को रिटर्न करेगा ट्रू, ये अपने कॉलिंग फंक्शन को रिटर्न करेगा ट्रू, और फाइनली जो हमारा फॉर लूप है उसमें मिलेगा हमें कि यहाँ से हमें मिल गया ट्रू, तो रिटर्न कर दो ट्रू, तो यहाँ से ये जो फंक्शन है फाइनली इस साइक्लिक वाला फंक्शन हमें ट्रू रिटर्न कर देगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम करता है। आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस तरीके से हमें रिकर्सिव स्टैक का यूज़ करना है। हमें यहाँ पर नॉर्मल पेरेंट वाले तरीके से हम काम नहीं कर सकते थे, अगर पेरेंट वाले तरीके से काम करते तो काफ़ी सारे केसेस में ये फंसता। तो इस तरीके से हमारा ये काम करने वाला है, आप लोगों को पूरा समझ में आ गया होगा। इसके बाद जरा इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बात करते हैं। नॉर्मल हम यहाँ पर DFS ही लगा रहे हैं, इसलिए इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी big O of V plus E ही आने वाली है, ठीक है। ये होगी इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और ये हो गया ये वाला क्वेश्चन। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से काफी बार पूछा जाता है, तो इसलिए आप लोगों को पता होना चाहिए किस तरीके से काम करता है, ठीक है। डीएफएस एल्गोरिथम बहुत सारी जगहों पर यूज होती है, ये कुछ ही केसेस थे, अभी और भी हम यूज कर रहे होंगे इसको आने वाली वीडियोस में। इस वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो जरूर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं, बाय बाय।